Hey friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो अगेन होने वाली है पिगमेंटेशन के ऊपर, लेकिन फ़ोन में कुछ प्रॉब्लम चल रही थी, इस वजह से कुछ चीज़ों को मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई हूँ। तो जो जितना हुआ उतना मैं आपको लेकिन डिटेल में अच्छे से बता दूँगी। थोड़ा सा वीडियो की क्वालिटी में भी आपको इफेक्ट देखने को मिलेगा। कुछ प्रॉब्लम चल रही थी, I don't know क्या हो रहा था फ़ोन को, लेकिन फिर भी मैं जो बताना चाह रही हूँ वो आपको अच्छे से एक्सप्लेन मैं कर दूँगी, ठीक है। तो ये जो Mask है, ये वो Mask है जिसने मेरी पिगमेंटेशन को रिमूव करने में बहुत हेल्प की है, स्किन लाइटनिंग में बहुत इफेक्टिव है। अगर आपको पिंपल्स के निशान हैं उनके ऊपर भी ये बहुत अच्छे से काम करता है। तो आप इस Mask के बारे में एक और ख़ास बात ये है कि आप इसको डेली लगा सकते हैं, ठीक है। कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आपका स्किन का टाइप ऑयली, ड्राई जो भी हो, आप डेली लगा सकते हैं। बस कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है जो कि अभी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि इस Mask को लगाने का तरीका, जो कि आप साइड में देख पा रहे हैं, लेकिन इसको बनाना कैसे है। बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिएगा आलू। एक आलू लेना है, एक टमाटो लेना है। जितना आपके फेस के लिए सफिशिएंट है उतना आप लें। हाफ हाफ अगर मीडियम साइज़ का लेते हैं तो हाफ टमाटो और हाफ आलू काफ़ी रहेगा। इसको अच्छे से आप, हमें पेस्ट चाहिएगा, तो मिक्सी में अगर हम करेंगे तो अच्छे से पेस्ट होगा नहीं, इसलिए आप क्या कर सकते हैं, कद्दूकस की हेल्प से, कद्दूकस करने वाला जो एक छोटा सा मिनी आता है, बहुत बार मैंने आपके साथ शेयर किया है, उसको ले लो। उससे जब कद्दूकस करते हैं ना तो बहुत अच्छे से जैसा मिक्सी में पेस्ट बनता है वैसा बनता है, क्योंकि मिक्सी में कई बार क्या होता है, छोटी कम मात्रा में जब कोई चीज़ बनाते हैं तो अच्छे से पेस्ट नहीं बन पाता है, इसलिए आपने उसको लेना है। उसकी हेल्प से दोनों ही चीज़ों को अच्छे से जो है इस तरह से पेस्ट बना लेना है। पेस्ट बनाने के बाद आपने इसके अंदर डालनी है कुछ बूंदें नींबू की। नींबू की देखिए, नींबू भी स्किन लाइटनिंग में हेल्प करता है और टमाटो भी और पटैटो भी, ठीक है। ये ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं इन सभी चीज़ों के अंदर, तो इनको अच्छे से आपने मिक्स करना है। इसके बाद आपने इसके अंदर डालना है, अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इसमें कुछ बूंदें ग्लिसरीन की भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपने इसमें डालना है जो कि कंपलसरी है, वो क्या है, वो है हमारा हनी। बहुत थोड़ा डालना है, हाफ स्पून का भी हाफ, ठीक है, हनी ऐड करना है। इन सारी ही चीज़ों को मिक्स कर लो। देखिए मैंने इसको रिकॉर्ड किया था बट नहीं हो पाया, इसलिए मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। इन सारी ही चीज़ों को मिक्स करने के बाद अच्छे से अपने फेस पे इस तरह लगाना है इमीडिएटली। जैसे ही आप बनाते हैं वैसे ही आपने इसको लगा लेना है। उसके बाद आप चाहें तो इसको ड्राई होने के लिए जितनी देर चाहें छोड़ सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगी थर्टी मिनट तो आप इसको छोड़ ही देना, क्योंकि कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है कि आपकी स्किन पे बहुत खिंचाव होगा, आपको ड्राई फील होगा, बट हल्का सा आपको लगेगा कि ड्राई हो गया है। तो ये क्योंकि हमने इसमें हनी डाला है जो आपकी स्किन को ड्राई नहीं होने देगा, और साथ ही साथ ग्लिसरीन भी ऐड किया है। इसके बाद थर्टी मिनट के बाद आपने इसको रिमूव करना है। रिमूव करने के लिए आपने, जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह से मसाज करते हुए अपने आपने इसको रिमूव करना है। और मसाज कब तक करनी है, मसाज इसको आपने तब तक करना है जब तक आपको लगे कि ये पूरा गायब हो गया है, ठीक है। और उसके बाद अपने फेस को फिर से आपने क्लीन कर लेना है।
आप देखोगे आपका फेस बहुत ज़्यादा क्लीन और बिल्कुल भी ऐसे होता है ना फेस वॉश के बाद ड्राई ड्राई होता है, वो बिल्कुल फील नहीं होगा। काफ़ी हेल्दी स्किन आपको लगेगी। इसके बाद आपने लगाना है मॉइस्चराइज़र। एज you know कि मेरा सबसे फेवरेट और हमेशा हर वेदर में होता है एलोवेरा जेल। उसमें मैंने कुछ बूंदे, कुछ बूंदे भी नहीं, सिर्फ दो ही बूंदे या एक बूंद डाली थी मैंने ग्लिसरीन की, वो भी सिर्फ इसलिए जो भी चीज़ हमने अभी अपने फेस पे लगाई है ना, तो ग्लिसरीन क्या करेगा, उसको लॉक कर देगा और उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हमें मिलेंगे। तो आपने अपने स्किन पे इस तरह से इसको लगा लेना है। कोशिश करें कि ये जो प्रोसेस है ना, ये अगर आप नाइट के टाइम में करते हैं तो और ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलते हैं। और इस तरह से करने के बाद हल्की सी अपने फेस पे बहुत ज़्यादा जोर नहीं लगाना, बट हल्के हल्के हाथों से मसाज करके छोड़ देना है। तो यही थी आज की वीडियो, अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.